नवंबर के महीने में हम कौन सी फसल लगाएँ जिससे हमें ज़्यादा मुनाफा हो? ऐसा क्वेश्चन बहुत सारे किसान भाइयों को आ रहा था कि हमें नवंबर के महीने में कौन सी फसल लगानी चाहिए जिससे अच्छा खासा मुनाफा हो, कम समय लगे, कम लागत लगे, कम हमें खाद डालनी पड़े। तो ऐसे में किसान भाई मैं आज आपको दो ऐसे ही सब्जियों के यानी फसलों के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपको अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है। जी हाँ किसान भाइयों, मैं आज की वीडियो में आप लोगों को ऐसे ही दो फसलों के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपको अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है, जिसकी अगेती और पचेती में भी आपको अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है। अगर हम बात करें नवंबर के महीने में, तो नवंबर के महीने का एक ऐसा महीना है जिससे लोग काफ़ी अच्छे से इंजॉय करते हैं और ऐसे इंजॉयमेंट में अगर आपको अच्छा खासा मुनाफा कमाना है तो किसान भाइयों आपको इन दो फसलों को लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इन दो फसलों को अगर तैयारी कर लेते हैं मिट्टी की और अपने फसलों की, तो कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में आपको अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है। और ये जो दो दो फसलें मैं बता रहा हूँ, ये दो फसल सिर्फ आपको तीस से पैंतीस, तीस से पैंतीस और अधिक से अधिक चालीस दिनों में आपको फसल फ़ायदा देने लगेगी और अच्छा खासा इनकम भी होने लगेगा इन फसलों से। इन फसलों के बारे में जानने से पहले मैं कहूँगा, अगर आपने अभी तक वीडियो को हमारे लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप वीडियो को वॉच कर सके। तो किसान भाइयों, हम बात करें उन दो सब्जियों के बारे में जिससे आप काफ़ी यूज़ भी करते हैं, बहुत सारे किसान भाई खाते भी हैं और बहुत सारे किसान क्या बहुत जगह पर इसका यूज़ होता है। जी हाँ किसान भाइयों, हम बात कर रहे हैं मूली की। जी हाँ किसान भाइयों, मूली की एक खेती ऐसी है जो कि मात्र आपको 30 से 35 दिनों में अच्छे खासे से तैयार हो जाती है और मार्केट में इसकी प्राइस भी तीस रुपये, पैंतीस रुपये, चालीस रुपये किलो भी मिल जाती है और अधिकतम लो प्राइस की बात करें तो दस रुपये, बीस रुपये किलो मिलती ही मिलती है। तो आप अगेती muli ki kheti कर सकते हैं। अगेती मूली खेती करने के लिए आपको ज़्यादा खर्च भी नहीं लगता है और ना ही ज़्यादा आपको पैसे खर्च करने की भी ज़रूरत है। अगेती खेती करने के लिए किसान भाइयों, मूली की अगर आपके पास अच्छा खासा खेत है तो उसमें खेती भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप जिन जगहों पे जगह जगह जहाँ जगह खाली है उन जगहों पे भी उसकी बीज की रोपाई करके मूली से अच्छा खासा फ़ायदा ले सकते हैं। तो मूली का काम आता है किसान भाइयों सब्जी बनाने के लिए, सलाद बनाने के लिए और आजकल के और ठेले रेहड़ी वाले ही मूली का इस्तेमाल करने लगे हैं क्योंकि प्याज तो महंगी हो गई है। तो यहाँ पे मूली का इस्तेमाल अभी किसान भाइयों बहुत ही ज़्यादा होने लगा है। रेहड़ी वाले भी मूली का इस्तेमाल करें, जो चाट फुल्की बेचते हैं उनके यहाँ भी वो देखने को मिलेगी मूली। सलाद में भी मूली मिलती है, होटलों में भी मूली की बहुत मांग होती है, मूली की सब्जी बनती है, मूली का अचार मिलता है। तो यहाँ पे मूली की भी मांग बहुत ज़्यादा मार्केट में बढ़ जा रही है, इसलिए आप muli ki kheti ज़रूर कीजिएगा। मूली खेती करने के साथ साथ किसान भाई मेरा ये कहना है कि मतलब है कि किसान अगर खेती करे तो उसका फ़ायदा भी डबल होना चाहिए। तो मूली खेती से आपको डबल फ़ायदा, डबल मुनाफा होने वाला है। तो किसान भाई आप मूली खेती ज़रूर कीजिएगा। मेरा कमेंट है मूली खेती करना अगर आप अभी करना चाहते हैं तो, अगर आने दिनों में फ़ायदा लेना है तो, बाकी आपकी इच्छा है। और अगली बात हम बात करें दूसरी अपने फसल के बारे में, दूसरी फसल की बात करें तो यहाँ पे किसान भाई हम बात करेंगे टमाटर को लेकर के।
भाई टमाटर की तो का तो आजकल भाव ही बढ़ा हुआ है, आप समझ रहे हैं। आने वाले दिनों में भी भाव इसके बढ़ेंगे और जब हमने पिछले समय भी देखा था तो उसके भाव भी अढ़ाई सौ तीन सौ रुपये किलो पहुंचने ही वाले थे। अढ़ाई सौ पे रुक गया था, लेकिन कहीं भी तीन सौ भी पहुंच सकता है। भाई क्या है कि अभी जो टमाटर की अभी भी कीमत मांग है, डिमांड है, वो पचास रुपये किलो से भाव मंडी भाव मिल रही है। तो यहाँ पे आप टमाटर की भी खेती कीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होने वाला है। अब टमाटर ही हम क्यों बोल रहे हैं, तो टमाटर इसलिए बोल रहे हैं कि टमाटर का भी काम मूली के साथ अपोजिट नहीं है, साथ में काम करते हैं मूली और टमाटर दोनों। सलाद के लिए, चाट फुल्की में डालने के लिए, ले जाने के लिए और सब्जियों में डालने के लिए, हर सब्जी में टमाटर डाला जाता है, हर होटल में टमाटर का उपयोग होता है, हर घरों में टमाटर का उपयोग होता है। टमाटर की चटनी बनती है, टमाटर का सॉस बनता है और साथ में टमाटर का सलाद भी बनता है और टमाटर का सूप भी बनता है। तो यहाँ भाई किसान भाई tamatar ki kheti करना बहुत ज़रूरी है। टमाटर का भाव लगातार बढ़ता जा रहा है और जहाँ तक कि है टमाटर आने दिनों में डेढ़ सौ दो सौ रुपये किलो एक बार फिर पहुँचने वाला है, क्योंकि ये अंदर की बात है, कभी भी भाव बढ़ सकता है। इसलिए आप टमाटर की खेती ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छा रिटर्न मिलने वाला है, बहुत अच्छा फ़ायदा होने वाला है मूली और टमाटर की खेती करके। इन दोनों फसलों के बारे में आप ध्यान दीजिएगा, इन फसलों को ज़रूर लगाइएगा। अभी लगा देते हैं, यानी किसी भी लगा देते हैं, आप अगले महीने तक लगा देते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो किसान भाई छोटी जानकारी थी आप सबके लिए इन फसलों को लेकर के। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर मिलते हैं किसी नए खेती बाड़ी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।